Hello and welcome guys. Again we are going to learn 25 new English sentences. So without wasting any more time, let's have a look. बीती बातें भूल जाओ। Forget the past. Forget the past. Next sentence है यह सही समय है वहाँ जाने का। It's high time to go there. It's high time to go there. कोई चीज़ या किसी बात को करने का जो सही समय होता है उसके लिए इंग्लिश में फ्रेज है हाई टाइम। अगला सेंटेंस है फ्रेंड्स हमारा, जूते सीधे कर दो। Make the shoes right side up. Make the shoes right side up. या फिर पुट द शूज़ पे आप बोल सकते हो। नेक्स्ट है मैं स्कूल जाता तो हूँ। I do go to school. I do go to school. Next sentence है यह आपकी लापरवाही के कारण हुआ। It happened because of your negligence. It happened because of your negligence. Negligence का मतलब होता है लापरवाही। मुझे क्या, what to me, what to me. आप अपना समय बर्बाद करोगे। You will waste your time. You will waste your time. आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी से एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगी, अगर अभी तक आपने मेरे पिछले वीडियोस नहीं देखे तो प्लीज़ एक बार देख लीजिए। उन वीडियोस में भी आपको ऐसे अच्छे अच्छे सेंटेंसेस का कलेक्शन देखने को मिल जाएगा। तो चलिए देखते हैं अगला सेंटेंस कौन सा है। इसकी आदत मत लगाओ या फिर इसकी आदत मत बनाओ। Don't make it a habit. Don't make it a habit. उसकी शादी हो रही थी। She was getting married. She was getting married. Next sentence है फ्रेंड्स हमारा, मेरी आंख लग गई थी। I dozed off. I dozed off. Doze off का मतलब होता है झपकी लेना या फिर नींद लेना। अगला सेंटेंस है फ्रेंड्स हमारा, मैं वहाँ जाने के लिए उत्सुक हूँ। I can't wait to go there. I can't wait to go there. I can't wait का यूज़ करके आप इस तरह के सेंटेंसेस बना सकते हैं, जैसे मैं उससे मिलने के लिए उत्सुक हूँ। I can't wait to meet her या फिर see her. I can't wait means मैं वहाँ जाने के लिए इतनी उत्सुक हूँ कि मैं वेट नहीं कर सकती। इस सेंस में ही सेंटेंस बनता है। अगला सेंटेंस है उन्हें सड़क पर मत खेलने दो। Don't let them play on the road. Don't let them play on the road. Next है सीधे खड़े रहो। Stand up straight. Stand up straight. Next है चाहे कुछ भी हो जाए मैं उसकी बात नहीं मानूंगी। Come what may I won't listen to her. चाहे कुछ भी हो जाए, इसके लिए इंग्लिश में कम what may phrase का यूज़ किया जाता है। कम what may, चाहे कुछ भी हो जाए। अगला सेंटेंस है कुंडी लगा दो। Latch the door. Latch the door.
मैं बाल कटवाने जा रही हूँ। I am going to get my hair cut. I am going to get my hair cut. अगला सेंटेंस है फ्रेंड्स हमारा, उसे एक फूटी कौड़ी भी नहीं मिलेगी। He won't get a single penny. Penny का मतलब होता है कौड़ी या पैसे। जल्दी जाओ। Go at once. Go at once. कुछ तो गड़बड़ है। Something is fishy. Something is fishy. Next sentence है हमारा ठीक ठाक। जैसे किसी बात को या किसी चीज़ को हम बोलते हैं ठीक ठीक है या फिर ठीक ठाक है, तो इंग्लिश में बोलते हैं इसे सो सो, सो सो। अगला सेंटेंस है फ्रेंड्स हमारा, आप इस काम में माहिर हो गए हैं। You have just master that. या फिर हम ऐसा भी बोल सकते हैं you have become a master in this work. अगला सेंटेंस है, मुझे घर का काम करना है। I need to do house work. I need to do house work या फिर I have to do house work.